दुनिया के टॉप टेन अजीब होटल हलो दोस्तो, आज हम आपके लिए लाए हैं दुनिया के कुछ ऐसे होटल जो बेहत अनोखे और अजीब हैं लेकिन जिनके बारे में जानकर आप जरूर चाहेंगे कि अपने जीवन में कम से कम एक बार इन होटल में जरूर रुकें आज कल का हमारा लगजरी रहन सहन पहले के जमाने की तुल्ला में बहुत ही अलग है आज हमें सब कुछ सबसे अलग और भेतरीन चाहिए चाहे वो बात खाने की हो, कपड़ों की या होटल की होटल का नाम सुनते ही सबसे पहले दिमाग में आता है एक आलिशान कमरा खाने के लिए बढ़िया बढ़िया चीज़ें, स्विमिंग पूल और ऐसी ही कई लगजरीज ताकि आप अपने यात्रा और अनुभव को और भी खास बना सकें जानिए क्या खास है इन होटल्स में दस, गौडीवा चॉकलेट स्वीट चॉकलेट किसे पसंद नहीं होती यह एक ऐसी चीज है जिसे खाने के लिए सब की सहमती होगी अगर आपको यह पता चले कि आप जिस होटल में रुक रहे हैं वहाँ आपका पूरा कमरा ही नहीं बलकि उसमें रखी हर एक चीज चॉकलेट से बनी है तो मैं तो खुशी से पागल हो जाओं यह सुनकर लेकिन यह कोई सपना नहीं है न्यूयोक के ब्राइंट पार्क होटल में ऐसा ही कमरा है जहां की दीवारे, तस्वीरें और यहां लगे जूमर तक चॉकलेट के हैं इस होटल ने यह चॉकलेटी कमरा 2008 और 2009 में वैलेंटाइन डे के समय शामिल किया था है ना इंट्रस्टिंग एक सर्वे के मताबिक 2004 तक इस दुनिया में केवल 1600 पांडाज ही शेश बचे थे हो सकता है कि आपको पांडा देखने का मौका ना मिले पर आप पांडा थीम का मज़ा जरूर ले सकते हैं चीन का पांडा इन होटेल बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी बेहत पसंद आने वाला है यहां आपको अपने कमरे के बेट, हर दिवार, फरनीचर में पांडा देखने को मिलेगा यही नहीं, यहां का स्टाफ भी आपका पांडा की पोशाक में ही स्वागत करेगा यह सब जानकर आपका भी मन हो गया होगा यहां जाने का तो कब जा रहे हैं आप यहां? आठ, पोसाइडन अंडर सी रिजॉट फिजी अपनी सूची में हमने नमबर आठ पर रखा है पोसाइडन अंडर सी रिजॉट जो है फिजी में यह निराला होटल पानी के नीच स्थित है जहां आप अपने कमरे के बैट पर बैट कर या लेटे हुए अपने सामने घूमती हुई रंग विरंगी मचलियों को देख सकते हैं जरा आप कलपना करके देखें एक बार दर्शी कमरे में हैं और आपके चारो दरफ पानी में रहने वाले जीव घूम रहे हैं इसके बारे में सोच कर ही मन खुश हो जाता है फिजी का यह हुटेल इस तरह का एक ही हुटेल है यह ना केवल रुखने के लिए बलकि शादी, जन्म दिन और अन्य अवसरों पर भी किराय पर दिया जाता है अगर आपका भी सपना है समुद्र में रहने और इस जीवन को करीब से देखने का तो इस हुटेल में जरूर जाएं साथ, सैंट कैसल हुटेल, विमाउथ, यूके रेट से अपने कैसल यानी महल या घर तो आपने बहुत बनाए होंगे पर क्या आपको सच में रेट के घर में रहने का मौका मिला है नहीं, तो ये हुटेल आपके लिए उप्युक्त है ये हुटेल पूरा रेट से बना है और इसे बनाने में कारीगरों ने बहुत महनत की है इसकी खास बात ही है कि इसमें ये सुविधा भी है कि आप तारों की ज्ञाओं में उनकी ओर देखते हुए अपनी रात गुजार सकते हैं अगर आपको रेत में नहाना पसंद नहीं है या आपको इंडोर टॉयलेट्स पसंद है तो यह सैंट कैसल होटेल आपके लिए नहीं बना है छे, नाचूरा वाइफ पेरू पेरू का यह होटेल अपने आप में एक अजूबा है जिसमें हर एक कमरा अलग-अलग पहाण पर बनाया गया है इस होटेल तक पहुचना भी सब के बस की बात नहीं है क्योंकि यहाँ पहुचने के लिए आपको पहाण चड़ना पड़ेगा मतलब ट्रेकिंग करके जाना पड़ेगा इतनी मेहनत के बाद जब आप होटेल के कमरे में पहुचेंगे तो आपको स्वर्ग के जैसा महसूस होगा और यहाँ से बाहर का नजारा भी देखने ही लायक है अगर आपको साहस भरे काम करना पसंद है तो आप यहाँ आकर एक अलग आनंद पा सकते हैं यह पूरा होटेल क्रिस्टल क्लियर बर्फ से बना है जिसमें हर चीज बर्फ की है यहाँ जील की जमी हुई बर्फ का प्रयोक किया जाता है इस होटेल में आपको कई अलग अलग तरह के अपनी सुविधा के नुसार कमरे मिल जाएंगे इस होटेल में रेस्टरॉण भी बर्फ के ही है यह होटेल करीब 28 साल पहले शुरू किया था और आज यह दुनिया के सबसे अनूठे होटलों में से एक है इस होटेल के बारे में एक अधभुत चीज ये है कि यहां का तापमान माइनस में ही रखा जाता है इसके बारे में जानकर ही ठंड लगने लग गई मुझे लगता है कि इस होटेल में गर्मियों में जाना ही अच्छा है आपका क्या मानना है इस होटेल की खास बात है इसका आकार जो जुआला मुखी की शेप में है इसमें उपर से एक पानी का जरना बहता है जो पूरे होटेल पर गिरता है इस होटेल में पहुचने के लिए एक पुल बनाया गया है जो इस होटेल तक पहुचने का एक मात्रे रास्ता है पहाड को काट कर बनाए गए इस होटेल से आप जंगल के नजारों का भी आनंद ले सकते हैं यहां आप एक से बढ़ कर एक लगशरी पा सकते हैं जैसे होट वाटर बाथ, स्की टूर्स, वाटर राफ्टेंग और गोल्फ आधी नौर्थ कोरिया के प्योंग येंग में बने इस होटेल को दुनिया का सबसे उचा होटेल भी कहा जाता है जहां 105 मंजिले हैं और 3000 कमरे हैं ये होटेल अपने सबसे उचे होने के कारण ही नहीं, बलकि सबसे कमजोर डिजाइन की बिल्डिंग होने के कारण भी लोग प्रिये है। इस होटेल को बनाने में इतनी अर्चने आई कि इसे मनहूस होटेल के नाम से जाना जाने लगा। इस होटेल को बनने में 26 साल लग गए वैसे तो यहां इतने कमरे हैं मगर इनमें आज तक एक भी व्यक्ती नहीं ठहरा है शानदार देखने वाला ये होटेल कई सालों से खुलने का इंतिजार कर रहा है तो, Crazy House, Vietnam जैसे कि इसका नाम ही वता रहा है ये होटेल है बिल्कुल Crazy इस होटेल की शेफ से ये है भूत बंगला अधिक दिखता है इसकी शेफ देखकर एक बार के लिए कोई भी हैरान रहे जाएगा इस होटेल की सीडियों को पेड़ के तने से बनाया गया है और लकड़ी का ही बना है इस होटेल का फरनीचर खिड़कियां और अन्ने सामार टूरिस्ट के लिए ये स्थान किसी आकडशन से कम नहीं है इस होटेल का हर एक कमरा अलग-अलग जानवर की धीम पर बनाया गया है जैसे चीता, कंगारू यद दीमक एक अटराप, रिवेस, बबल होटेल, फ्रांस अजीब होटेल की कड़ी में हमने नमबर एक पर रखा है फ्रांस के बबल होटेल को जिसमें ठहरना अपने आप में एक अनोखा अनुभव है इस होटेल के सभी बबल्स को रिसाइकल्ड मेटीरियल से बनाया गया है इन बबल्स में अन्ने सुविधाओं के साथ-साथ एसी और प्राइवेट बात्रूम की भी सुविधा है हाला कि हर एक बबल के कुछ हिस्से को जाडियों और पेड़ों से ढखा गया है ताकि महमानों को कुछ एक कांत मिल सके हमारे इस वीडियो को देखने का शुक्रिया हमारे वीडियो को लाइक करें इस पर कमेंट करें और शेयर करें हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें जैसे आपको यह वीडियो पसंद आया है वैसे ही हमारे अन्य वीडियो भी जरूर पसंद आएंगे